लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स है उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे।
लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi गैंग के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो salman khan का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो salman khan के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने salman khan के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे salman khan के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि salman khan इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो salman khan की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब salman khan अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे salman khan को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार salman khan के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi गैंग के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो salman khan का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो salman khan के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने salman khan के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे salman khan के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि salman khan इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो salman khan की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब salman khan अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे salman khan को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार salman khan के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो salman khan का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो salman khan के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने salman khan के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे salman khan के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि salman khan इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो salman khan की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब salman khan अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे salman khan को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार salman khan के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे।
लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुला उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi गैंग दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi गैंग के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे।
लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस।
के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं, उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे, लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है।
बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि आ, अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में आ, लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन एक हज़ार किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है, उसका प्लान जो, उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है। और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं। और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। आ, दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है। जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था, फिलहाल यहां पर पंजाब पुलिस इन तीनों ही आरोपियों से पूछताछ कर रही है। लेकिन कल जिस तरह से News18 इंडिया ने सबसे बड़ा खुलासा किया था और खुद जो दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के अधिकारी हैं उन्होंने ऑन कैमरा इस बात को तस्दीक किया था कि किस तरह से अप्रैल से पहले संतोष जाधव, सचिन बिश्नोई जो अजरबैजान में गिरफ्तार हो चुका है और कपिल पंडित, ये तीनों ही वाजे में पनवेल के पास एक कमरा किराए पर लेते हैं और उसके बाद इन्हें एक बाइक मुहैया कराई जाती है। संतोष जाधव रहने का इंतजाम करता है और सचिन बिश्नोई जो पिस्टल और कारतूस हैं उसका इंतजाम करता है। उसके बाद लगातार तीन से चार महीने तक जो तीनों शूटर हैं वो पनवेल में जो सलमान खान का फार्म हाउस है उसकी रेकी करते हैं बाकायदा। यही नहीं, जो सलमान खान के सुरक्षा गार्ड होते हैं उनके साथ दोस्ती करते हैं और दिल्ली पुलिस की पूछताछ में खुलासा हुआ है कि आ, ये शूटर इतने चालाक थे कि इन्होंने सलमान खान के जो सुरक्षा गार्ड थे उन्हें आ, ये कहकर बरगलाने की कोशिश की कि वे सलमान खान के फैंस हैं और उन्हें महंगी शराब तक ऑफर की। इसके बाद उन्हें पूरा रूट में पता चला कि सलमान खान इस रोड से होते हुए अपने पनवेल के फार्म हाउस जाते हैं। आ, इन शूटर्स को ये तक पता था, उन्होंने ग्राउंड वर्क किया था कि जो पनवेल का रास्ता है उसमें काफ़ी गड्ढे हैं तो सलमान खान की गाड़ी की स्पीड जो है वो बेहद कम होगी। जिसके बाद दो ऐसे मौके आए जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में मौजूद थे।
लेकिन शूटर उन तक नहीं पहुंच पाए, चूंकि उसी दौरान सिद्धू मूसेवाला को मारने की प्लानिंग रची जा रही थी और उसका पूरा जो जिम्मेदारी थी वो सचिन बिश्नोई के कंधे पे थी। दिल्ली पुलिस और पंजाब पुलिस ने यह भी खुलासा किया है कि अप्रैल से पहले चार महीने तक तीनों शूटर मुंबई में थे और उसके बाद अप्रैल में सचिन बिश्नोई मुंबई से दिल्ली पहुंचता है, वहां पर वो फर्जी पासपोर्ट बनवाता है और उसके बाद वो सीधे दुबई भाग जाता है, जिसके बाद अभी सेंट्रल एजेंसियों ने उसकी लोकेशन अजरबैजान में लोकेट करी थी और उसके बाद उसे अजरबैजान में गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ मुंबई पुलिस की काफी महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि कपिल पंडित ही वो शख्स था जिसने मुंबई जिसने Punjab anti gangster task force और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की पूछताछ में बड़ा खुलासा किया है कि कैसे सलमान खान को मारने के लिए lawrence bishnoi ने प्लान बी तैयार किया था। यही नहीं, पूछताछ में यह भी खुलासा हुआ है कि कैसे करीबन 1000 किलोमीटर दूर दिल्ली की तिहाड़ जेल में बैठकर लगातार lawrence bishnoi मुंबई में सचिन बिश्नोई थापन और कपिल पंडित से लगातार फोन पे बात कर रहा था। वहीं कनाडा में बैठा गोल्डी बरार भी लगातार तीनों शूटर के संपर्क में था और वो लगातार सलमान खान के मूवमेंट की हर जानकारी जो है वो ले रहे थे। यानी कि lawrence bishnoi gang दो प्ला, जो प्लान है वो एग्जीक्यूट करने के लिए तिहाड़ जेल के अंदर से लगातार मोबाइल फोन का इस्तेमाल कर रहा था, क्योंकि उनतीस मई को सिद्धू मूसेवाला का कत्ल कर दिया जाता है और अप्रैल से पहले सलमान खान को मारने की ये बड़ी साजिश जो है उसका प्लान जो उसका खाका जो है वो तैयार किया जाता है और ये सब कुछ हो रहा था कनाडा और देश की राजधानी दिल्ली की तिहाड़ जेल के अंदर। तो महाराष्ट्र पुलिस राजपुरा में पहुंच चुकी है और कपिल पंडित से होने वाली पूछताछ काफी महत्वपूर्ण होगी। उसके बाद कई और खुलासे होंगे कि आखिर सलमान खान को मारने का जो प्लान बी था उसके कई और ऐसे राज हैं जो अभी कपिल पंडित जो है लगातार पंजाब की जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स के उसके सामने उगल रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को मारने के lawrence bishnoi gang के प्लान बी का जिस तरह से एक आरोपी कपिल पंडित ने पंजाब पुलिस के सामने खुलासा किया है, उसके बाद महाराष्ट्र पुलिस जो है वो पंजाब के राजपुरा पहुंच चुकी है। ये आप राजपुरा का जो दफ्तर देख रहे हैं, दरअसल यहीं पर जो कपिल पंडित, दीपक मुंडी और एक और जो आरोपी है जिसे भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार।